Hello friends, welcome back to my channel. मैं स्मिता। आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कुछ अमेजिंग रेसिपीज़ जो कुछ टिप्स के साथ में हैं और आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आने वाली हैं। तो इसमें जो रेसिपी हैं बहुत ही क्विक हैं, साथ ही बहुत ज़्यादा डिलीशियस, बच्चों की फेवरेट वैलेंटाइन डे स्पेशल। तो काफ़ी सारा कुछ है इस वीडियो में, उम्मीद करती हूँ आपको ये ज़रूर पसंद आएगा। तो चलिए बिना देरी किए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। सबसे पहले मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ जो तोर्तिया रैप मैंने आपके साथ लास्ट वीडियो में शेयर किए थे, उनसे मैं एक डिज़र्ट रेसिपी या आप कह सकते हैं स्वीट तोर्तिया रैप की रेसिपी शेयर कर रही हूँ जो बहुत ही सिंपल हैं और अगर आपके पास ये तोर्तिया बने हुए हैं तो विद इन मिनट आप उसे बना सकते हैं। कुछ फ्रूट्स की आपको ज़रूरत होगी, साथ ही पीनट बटर या आप नटेला यूज़ करना चाहें, चॉकलेट सॉस, स्ट्रॉबेरी सॉस, जो आपके पास है आप वो यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले तोर्तिला क्योंकि हमने स्टोर करके रखे तो, तो ये ठंडे हैं, तो इनको सॉफ्ट करने के लिए हल्का सा बटर या घी लगाकर आप इनको सेक सकते हैं और आप बिना बटर और घी के भी इन्हें सेक सकते हैं, ये उतने ही डिलीशियस लगेंगे। गर्म करने का मोटिव ये है कि यहाँ पर ये थोड़े से सॉफ्ट हो जाएंगे और फिर इनको मैनेज करना इजी रहेगा, साथ ही गर्म होने से टेस्ट भी अच्छा आएगा। टोर्टिला हमारा गर्म होने के बाद इसको मैं इस तरह से कट लगाऊंगी जैसे कि रैप को फोल्ड करने के लिए हम करते हैं। तो आपके साथ मैंने काफ़ी सारे रैप्स रेसिपी शेयर की हुई हैं, तो उसी तरह से मैंने यहाँ पर भी इस पर कट लगाया है। और यहाँ पर ये गर्म होने की वजह से जो हम स्प्रेड लगाएंगे ना वो भी ईजिली इस पर स्प्रेड होगा। अदरवाइज़ अगर ठंडा हम लेंगे टोर्टिला तो उस पर फिर स्प्रेड अच्छे से फैलता नहीं है। यहाँ पर पीनट बटर के साथ बनाना बहुत अच्छा जाता है, तो यहाँ पर मैंने बनाना और पीनट बटर को हाफ हाफ पोर्शन में रख दिया है और अब इसे इस तरह से फोल्ड करेंगे जैसे आप टोर्टिला फोल्ड करते हैं। बस ध्यान रखें कि कॉर्नर्स पे नहीं रखें ताकि वो फोल्ड आने में आसानी हो। दूसरे में भी मैंने इसी तरह से पीनट बटर लगाया है। आपके पास नटेला है तो नटेला के साथ स्ट्रॉबेरी बहुत अच्छी जाती है, मेरे पास नटेला नहीं था तो मैंने पीनट बटर के साथ ही इसे किया है। और यहाँ पर अब मैंने स्ट्रॉबेरी को पतली पतली स्लाइस में कट किया है और आउटर साइड में इस तरह से अरेंज किया है ताकि ये बाहर से भी देखने में अच्छी लगे। एक बार हमारी स्ट्रॉबेरी इस तरह से अरेंज हो जाए, सेंटर में मैंने यहाँ पर थोड़े से बनाना पीसेस लगा दिए हैं, ये देखिए इस तरह से। यहाँ पर आप ऊपर से सिनेमन भी हल्का सा स्प्रिंकल कर सकते हैं। मेरे बेटे को ज़्यादा पसंद नहीं है तो मैंने वो नहीं डाला है, बट मैं आपको एक ऑप्शन दे रही हूँ, उससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। उसके बाद इस रैप को हम इस तरह से फोल्ड कर देंगे। ये देखिए हमारे रैप्स बनकर रेडी हो गए हैं और अच्छे से इनको पैक करके करें ताकि ये निकले नहीं। इसके बाद इनको दोबारा गर्म करने की ज़रूरत नहीं है, ये ऐसे भी बहुत अच्छे लगते हैं। ऊपर से आप चॉकलेट सॉस डाल सकते हैं, मैं यहाँ पर कैरामल सॉस डाल रही हूँ और इससे बहुत ही अच्छा इसके ऊपर टेस्ट आता है। एक्चुअली आजकल ठंडा है तो कैरामल सॉस भी जम गया है, तो मैं इसको स्ट्रॉ की हेल्प से लगा रही हूँ। और इस तरह से ये स्ट्रॉबेरी के साथ में है तो वैलेंटाइन पे भी आप इसे ट्राई कर सकते हैं। अमेजिंग रेसिपी है और इसको बनाकर आप मेरे साथ फीडबैक ज़रूर शेयर करें।
होममेड तोर्तिया के साथ आप रैप तो बना ही सकते हैं, बट इसके साथ आप फ्रैंकी रोल्स भी बना सकते हैं, जो बच्चों के टिफ़िन के लिए एकदम परफेक्ट रेसिपी मुझे लगती है, क्योंकि इसमें आप वेजिटेबल ऐड कर सकते हैं और बहुत सारी चीज़ें इसमें ऐड की जा सकती हैं। तो सबसे पहले वेजिटेबल में मैंने यहाँ पर तीनों कलर की बेल पेपर ली है। यहाँ पर आप अनियन, कैप्सिकम और कैबेज का भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर हमें पनीर चाहिए, साथ में फ्रैंकी मसाला, तोर्तिया, साथ में प्रिकल चिली जो होती हैं वो भी इसमें काफ़ी अच्छा टेस्ट देती हैं। और साथ में कोई भी चटनी यहाँ पर हमें ज़रूरत होगी, ग्रीन हो या फिर आप बारबेक्यू सॉस यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास जो पनीर है उसको हम इस तरह से पैन में लेके हल्का सा सौटे करेंगे। इसके ऊपर मैं डाल रही हूँ फ्रैंकी मसाला। फ्रैंकी मसाले की रेसिपी ऑलरेडी मेरे चैनल पर है, तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप उसे वहाँ से चेक कर सकते हैं। फ्रैंकी मसाले में सारे ही फ्लेवर होते हैं, तो आपको कुछ भी इसमें ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। जस्ट यही आप इसके ऊपर पनीर के ऊपर या वेजिटेबल्स के ऊपर स्प्रिंकल कर देंगे तो उसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो बस पनीर को बहुत ज़्यादा आपको नहीं पकाना है, अदरवाइज़ वो बहुत चूई हो जाएंगे। हल्के से जैसे ही ये कुक हो जाएं बस उसके बाद आप इसे निकाल दें। सेम पैन में ही ये वेजिटेबल जो मैंने चॉप की हैं वो मैंने इसमें ऐड कर दी हैं। यहाँ पर वेजिटेबल आप अपनी पसंद से कोई भी ऐड कर सकते हैं जो आपको फ्रैंकी रोल में पसंद हो। उसके बाद मैंने इसके ऊपर भी फ्रैंकी मसाला डाला है और इसको भी क्रंची रहने तक हम इस तरह से टोस्ट करेंगे। बस जो हमने इसमें ऑयल और मसाला डाला है वो इसमें बस एक बार लिपट जाए, बस उतना ही। इस तरह से हमारी ये वेजिटेबल्स भी डन हो गई हैं। फ्रैंकी रोल्स को आप डिफरेंट वेरिएशन में बना सकते हैं। मैं यहाँ पर पनीर फ्रैंकी रोल बना रही हूँ। आप इसे आलू टिक्की के साथ बना सकते हैं, एग के साथ बना सकते हैं और वेजिटेबल्स भी आप अपनी मनपसंद जो पसंद है वो ले सकते हैं। तो सबसे पहले जो तोर्तियाँ हमारे पास हैं उनको मैं हल्का सा गर्म कर लूँगी। आप चाहे तो बटर और घी के साथ भी इन्हें सेक सकते हैं, बट मैं इनको ऐसे ही हीटअप कर रही हूँ। और इस तरह से जितने रोल आपको बनाने हैं उतने आप तोर्तियाँ गर्म कर लीजिए। उसके बाद सबसे पहला स्टेप रहता है इस पर कोई भी सॉस या फिर चटनी लगाना। तो ग्रीन चटनी है तो वो लगा सकते हैं, नहीं तो केचप भी लगाया जा सकता है। मैं यहाँ पर बारबेक्यू सॉस लगा रही हूँ। इसके बाद जो हमने वेजिटेबल्स तैयार की हैं वो हम इस तरह से अरेंज कर देंगे और इसे हम सेंटर पे रखेंगे। इसके बाद इसके ऊपर हम लगा देंगे पनीर पीस। और मैंने यहाँ पर क्योंकि वेजिटेबल्स और पनीर में ऑलरेडी फ्रैंकी मसाला डाला हुआ है तो मैं बहुत ज़्यादा इसके ऊपर नहीं डाल रही हूँ, नहीं तो आप इसके ऊपर थोड़ा सा और उसे स्प्रिंकल कर सकते हैं। बीच में मैंने प्रिकल चिली डाली है जो कि मैंने घर पर बनाई है, इसका भी मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। अब इन रैप को हम रोल करेंगे तो सबसे पहले नीचे वाली साइड से इसे पैक कर लेंगे ताकि ये स्टफिंग बाहर नहीं निकले और फिर इस तरह से रोल बना लेंगे। तो ये हमारा फर्स्ट रोल बनकर रेडी है। इस तरह से आप बच्चों को टिफ़िन के लिए भी इसे दे सकते हैं, सेकंड रोल में भी मैं इसी तरह से ये लगा रही हूँ और इसमें मैं थोड़ा सा एक चीज़ और ऐड करने वाली हूँ। कई बार हमारे पास मैगी या नूडल बचे होते हैं तो उनका यूज़ भी रैप के अंदर किया जा सकता है। तो यहाँ पर मैंने सबसे पहले डाला है पनीर पीसेस, उसके बाद मैंने ये मैगी डाली है इसके अंदर और उसके बाद लगाई है थोड़ी सी वेजिटेबल्स। आप यहाँ पे सैलड भी लगा सकते हैं कच्चा, जिसे आप हल्का विनेगर और सॉल्ट के साथ फ्लेवर कर सकते हैं और आप नीचे से ना भी रोल करें तब भी आप इस तरह से इसको बना सकते हैं। तो इस तरह से हमारे ये सारे फ्रैंकी रोल बनकर रेडी हैं। आप इसको ज़रूर ट्राई करें और देखिए कितना क्विक हो गया है इनको बनाना। नेक्स्ट टिप में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ इंस्टेंट फ्रैंकी मसाले की रेसिपी। अगर आप प्रॉपर नहीं बनाना चाहते तो आप इस तरह से भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक छोटी स्पून ली है जिससे मैं सारी चीज़ें ले रही हूँ। तो मैंने हाफ स्पून लिया है red chilli powder, one fourth spoon लिया है मैंने हल्दी पाउडर, वन फोर्थ ही मैंने नमक लिया है और वन फोर्थ ही मैंने इसमें डाला है ब्लैक पेपर। उसके बाद ये मैं डाल रही हूँ पुदीना लीव्स, जो मिंट लीफ होती हैं ड्राई होके वो डाली हैं। इसके साथ मैंने वन फोर्थ डाला है जीरा पाउडर और वन स्पून मैंने भरकर डाला है इसमें चाट मसाला। बस ये हमारा बनकर रेडी है फ्रैंकी मसाला। ये इंस्टेंट वाला है, जो हमारा रेगुलर फ्रैंकी मसाला होता है उसमें कुछ और स्पाइसेस भी होते हैं, बट ये भी काफ़ी अच्छा बनता है, तो आप इसे भी बना सकते हैं। नेक्स्ट टिप में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक स्पेशल पास्ता जिसे हम वैलेंटाइन के लिए स्पेशली बनाएंगे। तो किस तरह से उसे बना रहे हैं ये मैं आपके साथ यहाँ पे शेयर करूँगी। तो जब आप पास्ता बॉईल करें तो पास्ता के पैकेट में अक्सर लिखा होता है कितने मिनट उसे बॉईल करना है, बट बॉईल करते टाइम आप नमक और ऑयल उसमें ज़रूर डालें। उसके बाद क्योंकि ये वैलेंटाइन डे के लिए हम पास्ता बना रहे हैं तो उसको हमें पिंक कलर देना है, तो पिंक कलर के लिए कोई आर्टिफिशियल कलर ना यूज़ करके मैं यहाँ पे बीट रूट का यूज़ कर रही हूँ। तो एक मीडियम साइज़ का बीट रूट मैंने लिया है और उसमें डाला है हाफ कप पानी और इसे हम रख देंगे हीटअप करने। साथ ही यहाँ पर मैं कॉर्न का भी यूज़ करने वाली हूँ पास्ता में, तो मैंने पास्ता के साथ ही फ्रोज़न कॉर्न डाल दिए हैं बॉईल करने के लिए, ताकि साथ के साथ वो चीज़ें हो जाएं दोनों। इसके बाद यहाँ पर हम बनाएंगे सबसे पहले पास्ता के लिए सॉस। तो यहाँ पर वाइट सॉस पास्ता हम बनाएंगे। उसके लिए मैंने एक बड़ा चम्मच बटर डाला है और एक चम्मच ही उसमें मैं डाल रही हूँ मैदा, और ये दोनों चीज़ें मैंने एक साथ यहाँ पर पैन में डाली हैं। उसके बाद मैंने गैस ऑन किया है, क्योंकि कई बार हम क्या करते हैं बटर को मेल्ट कर देते हैं, फिर हम डालते हैं उसमें मैदा, तो वो जल जाता है और अच्छे से भुनता भी नहीं। इस तरह से जब आप करेंगे ना तो हल्की हल्की आंच पे मैदा भी भुनता रहेगा और बटर भी मेल्ट होता रहेगा। तो ये भी एक टिप है। आप काफ़ी सारे लोग कहते हैं कि आप रेसिपी शेयर करती हैं, बट आप इनमें देखें तो इसमें बहुत सारी ऐसी टिप्स हैं, आप उन्हें फॉलो करेंगे तो आपकी रेसिपी एकदम परफेक्ट बनेगी। तो यहाँ पर जब ये बटर और हमारा मैदा अच्छे से मिक्स हो जाए, उसके बाद इसमें डालेंगे एक कप मिल्क। तो यहाँ पर जब आप वन कप बटर और वन कप मैदा ले रहे हैं तो उसके साथ एक कप आपका दूध जाता है, एक से डेढ़ भी चला जाता है। तो जिस तरह की थिकनेस आप चाहते हैं उस तरह से अगर आप मैदा और बटर बढ़ाएंगे तो उसमें दूध की क्वांटिटी भी आपकी बढ़ जाएगी। यहाँ पर इसको अच्छे से स्टर करते रहेंगे। हमेशा इसको एक विस्क की हेल्प से स्टर करें ताकि इसमें कोई भी लम्स फॉर्म नहीं हो। यहाँ पर देखिए अब हमारा पास्ता भी रेडी हो गया है, साथ के साथ कॉर्न भी, और हमारा जो बीट रूट है वो भी रेडी है। तो अभी मैं इसको छान लूँगी दोनों चीज़ों को। यहाँ पर हमारा ये बनकर रेडी है सॉस भी। तो इसमें हम थोड़े से स्पाइसेस ऐड करेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर बेसल लीव्स डाली हैं सबसे पहले, उसके बाद मैं यहाँ डाल रही हूँ पास्ता मसाला जो आता है मिक्स आता है, इसमें काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं, अनियन पाउडर, गार्लिक पाउडर, वो सारी चीज़ें वो डाली है, चिली फ्लेक्स डाले हैं, साथ ही ड्राई ऑरिगेनो मैंने इसमें ऐड किया है। इसको और भी चीज़ी बनाने के लिए आप इसमें एक या दो स्लाइस चीज़ की डाल सकते हैं या फिर ग्रेटेड चीज़ डाल सकते हैं। इस तरह से हमारी ये सॉस बनकर रेडी है जो कि वाइट सॉस है। इसको हम पिंक कलर देंगे तो बीट रूट को या तो आप ग्रेट कर लें क्योंकि हमने इसे बॉईल कर लिया है, बट मैं यहाँ पर सिर्फ इसका पानी यूज़ कर रही हूँ, जो मैंने इसमें एक्स्ट्रा पानी ऐड किया है वही बस मैं इसमें यूज़ कर रही हूँ। मैं भी कोई भी बीट रूट का पोर्शन इसमें नहीं डालूंगी। तो इस तरह से आप देखिए कितना बढ़िया पिंक कलर इसमें आ गया, सिर्फ पानी ही बीट रूट का यूज़ किया है। साथ ही थोड़ा सा बटर हम इसमें ऐड कर देंगे ताकि इसमें थोड़ा सा ग्लेज आ जाए। उसके बाद जो हमने बॉईल किया है पास्ता और कॉर्न वो हम इसमें ऐड कर देंगे। यहाँ पर कोई और वेजिटेबल्स भी डाली जा सकती हैं, वो अलग से आप सौटे करके इसमें ऐड कर सकते हैं, जो कि आपको मैं बाद में अभी दिखाऊंगी इसमें क्या और ऐड कर रही हूँ। अभी हम पास्ता और कॉर्न इसमें ऐड कर देंगे। आंच को बिल्कुल हल्की रखें, अदरवाइज़ सॉस आपकी बहुत ज़्यादा थिक हो जाएगी। जब आप पास्ता इसमें ऐड कर दें तब चाहे आप आंच को थोड़ा सा तेज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए कलर कितना बढ़िया इसमें आ गया है। अगर आप थोड़ा सा डार्क पिंक चाहते हैं तो बीट रूट थोड़ा सा और इसमें ऐड कर सकते हैं। साथ ही मैंने यहाँ पर कुछ वेजिटेबल और सौटे की हैं, जो कि तीन कलर की बेल पेपर है, उसको मैंने ऑलिव ऑयल के साथ हल्का सा सौटे कर लिया था और वो भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है। तो देखिए कितना बढ़िया कलर इसमें ऐड हो गया है और अब ये हमारा पास्ता बनकर रेडी है। इसमें सॉल्ट वगैरह और जो भी आपने स्पाइसेस पहले ऐड किए हैं वो एक बार और टेस्ट कर लें, ऊपर से ज़रूरत है तो आप उसमें और ऐड कर सकते हैं। साथ ही इसको और चीज़ी बनाने के लिए ग्रेट करके ऊपर से चीज़ डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने एक और चीज़ स्लाइस को इस तरह से पीसेस में करके इसके ऊपर डाल दिया है और हल्की सी हीट में ही ये सारा इसमें अच्छे से मेल्ट हो जाएगा। तो इस तरह से हमारा ये पास्ता बनकर रेडी है और कलर देखिए आप कितना अमेजिंग आया है। इसे हम सर्व कर लेंगे। ऊपर से चाहे तो आप चीज़ ग्रेट करके डाल सकते हैं, बट मुझे इसका पिंक कलर थोड़ा सा ब्राइट चाहिए था तो मैंने ऊपर से नहीं चीज़ डाला है, बल्कि मैंने यहाँ पर चेरी टमाटो के साथ इसे गार्निश किया है और ऊपर से डाला है पास्ता मिक्स, जो कि अच्छा लगेगा इसके ऊपर। ऊपर से भी थोड़े से बेजल लीफ डाल दिए हैं जो ड्राई मेरे पास थी। इस तरह से हमारा ये वैलेंटाइन स्पेशल डिनर लंच आप कह सकते हैं, कुछ भी आप किसी भी टाइम ट्राई कर सकते हैं। बहुत ही डिलीशियस बनकर रेडी हुआ है।
आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें। आप सभी को एडवांस में हैप्पी वैलेंटाइंस डे। आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें और मेरे साथ अपना फीडबैक शेयर करें। तो इस तरह से थी आज की ये kitchen tips और रेसिपीज़। उम्मीद करती हूँ आपको ज़रूर पसंद आई होंगी। मैं मिलती हूँ आपसे किसी और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।
वो बच्चे के हाथ में।
तब तक के लिए bye, thank you, thanks for watching, have a nice day.